कविता कौशिक पहले भी कई रियलिटी शोज का हिस्सा रही है, लेकिन उनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। कविता का मानना है कि रियलिटी शोज ने उनके करियर को फायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान ही पहुंचाया है। ये रिपोर्ट देखिए।
घर से बाहर चलो, बताऊंगी तुमको मैं।
क्या बताओगे भाई?
क्या घर से बाहर हिम्मत है तो बोलो।
टीवी की दुनिया के सबसे बड़े शो में से एक बिग बॉस का हिस्सा बनना हर शख्सियत की पहली पसंद होती है, लेकिन चुनिंदा लोगों को ही इस शो में भाग लेने का मौका मिलता है। कई लोगों के करियर में बिग बॉस मील का पत्थर साबित हुआ है तो किसी के करियर पर इसका नेगेटिव असर भी रहा है। वहीं छोटे पर्दे की मशहूर अभिनेत्री कविता कौशिक ने कहा है कि इस शो ने उनके करियर को अच्छा बनाने के बजाय बर्बाद किया है। बीते साल कविता कौशिक टीवी के सबसे चर्चित शो बिग बॉस के चौदहवें सीजन में दिखाई दी। इस शो में उन्होंने वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के तौर पर एंट्री ली थी। बिग बॉस चौदह में कविता कौशिक का कई खिलाड़ियों के साथ काफी झगड़ा भी देखने को मिला था। इतना ही नहीं, कविता कौशिक शो में रुबीना दिलैक से लड़ते हुए बीच में ही शो छोड़कर चली गई थी। अब बिग बॉस खत्म होने के दो महीने बाद कविता कौशिक ने इस शो को लेकर बड़ी बात बोली है। साथ ही कहा है कि रियलिटी शो ने उनके करियर को काफी नुकसान पहुंचाया है। रियलिटी शोज में अपने पुराने एक्सपीरियंस के बारे में कविता कौशिक ने बताया कि ऐसा नहीं कि मैंने बिग बॉस से पहले शो नहीं किए हैं। मैंने नच बलिए और झलक दिखलाजा में भाग लिया था। मुझे शोज बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि मेरे पास धैर्य नहीं है। मैं इसके लिए खुद को कम ही आंकती हूँ और शो करके मुझे कोई खुशी नहीं होती है। कविता कौशिक ने आगे कहा कि मैंने नच बलिए और जैसे शोज में हिस्सा इसलिए लिया था क्योंकि मुझे घर खरीदना था। अब मेरे पास घर है तो मैं इसके लिए कष्ट क्यों लूं? वहीं कविता कौशिक ने आखिर में कहा कि बिग बॉस ने अच्छे के बदले मेरे करियर पर खराब प्रभाव भी डाला है। यह मेरे लिए बोरिंग हो रहा है, मैं शो से बाहर आना चाहती हूँ। वहीं कविता कौशिक के इस बयान की काफी चर्चा हो रही है। आपको बता दें कि कविता कौशिक ने जब बिग बॉस के घर में एंट्री ली थी तो उनका एजाज खान, पवित्रा पुनिया और रुबीना दिलैक के साथ काफी झगड़ा देखने को मिला था। प्रोफेशनल फ्रंट की बात की जाए तो कविता कौशिक के पास फिलहाल एक पंजाबी फिल्म और एक वेब सीरीज है। वहीं कविता ने बताया कि जल्द ही एफआईआर का दूसरा सीजन भी शुरू होने वाला है। Special desk, Aaryaa news.
घर से बाहर चलो, बताऊंगी तुमको मैं।
क्या बताओगे भाई?
क्या घर से बाहर हिम्मत है तो बोलो।
चलिए फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaryaa News.